Uttar Pradesh विधानसभा चुनाव के पहले चरण के लिए भाजपा ने 30 नेताओं की सूची जारी की है, जो पार्टी के उम्मीदवारों के लिए प्रचार करेंगे। स्टार प्रचारकों की इस लिस्ट में प्रधानमंत्री Narendra Modi, पार्टी अध्यक्ष JP Nadda, गृह मंत्री अमित शाह समेत Hema Malini, Smriti Irani, Mukhtar Abbas Naqvi का नाम शामिल है। खास बात यह है कि इस लिस्ट से केंद्रीय मंत्री ajay mishra teni का नाम गायब है। केंद्रीय मंत्री हाल ही में एक पत्रकार से बदसलूकी के मामले में चर्चा में आए थे। वहीं उनके बेटे पर किसान आंदोलनकारियों पर jeep चढ़ाने का आरोप है। हाल के महीने में Varun Gandhi ने yogi सरकार और केंद्र की मोदी सरकार पर कई सवाल खड़ा किया गया था। इस लिस्ट से उनका नाम भी गायब है। Varun के साथ-साथ उनकी मां Maneka Gandhi का नाम भी स्टार प्रचारक में नहीं है। BJP की इस लिस्ट से साफ है कि पार्टी यूपी चुनाव को किसान आंदोलन की परछाई से दूर रखना चाहती है। भले ही आंदोलन समाप्त हो चुका है और सरकार ने तीनों विवादित कृषि कानून को वापस ले लिया है, पर किसान नेताओं की एक बड़ी मांग अब भी बनी हुई है। किसानों की मांग है कि लखीमपुर खीरी में किसान पर गाड़ी चढ़ाए जाने के मामले पर सख्त एक्शन लेते हुए केंद्रीय गृह राज्य मंत्री ajay mishra teni को उनके पद से हटाया जाए। मंत्री ajay mishra teni के बेटे आशीष मिश्रा को lakhimpur kaand का आरोपी बनाया गया है, लेकिन ब्राह्मण पहलू को देखे भाजपा शायद इस्तीफा लेने से हिचकती नजर आ रही है। पिछले महीने भी आखिरी हफ्ते में वे गृह मंत्रालय में एक अहम बैठक में शामिल हुए थे। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री ajay mishra teni खीरी लोकसभा सीट से सांसद हैं। पिछले साल जुलाई में केंद्रीय कैबिनेट में विस्तार में उन्हें राज्य मंत्री का ओहदा दिया गया था। टेनी को केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल किए जाने को यूपी चुनाव में ब्राह्मणों की नाराजगी कम करने के एक प्रयास के तौर पर देखा गया था। दरअसल विकास दुबे कांड के बाद से ही yogi सरकार पर ब्राह्मणों का शोषण करने का आरोप लगने लगे थे। सपा, बसपा और कांग्रेस तक ने अचानक अपना रुख बदला और ब्राह्मण तुष्टीकरण करना शुरू कर दिया गया। एक बड़े वोट बैंक को हाथ से फिसलता देख BJP ने भी अपना दांव चला। पार्टी ने ajay mishra teni को केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल किया और इलाके के दूसरे बड़े ब्राह्मण नेता जितिन प्रसाद को कांग्रेस से BJP में लाकर yogi सरकार में मंत्री बनाया गया। लेकिन ajay mishra teni lakhimpur kaand के बाद विवाद में घिर गए हैं। अब BJP की लिस्ट आने के बाद साफ है कि भाजपा भले ही इस्तीफा नहीं ले रही है, पर वह उनसे दूरी बनाए रखना चाहती हैं। बता दें कि भाजपा पहले और दूसरे चरण के चुनाव के लिए प्रत्याशियों की सूची जारी कर चुकी है। पार्टी की ओर से 15 जनवरी को पहले चरण के 58 में से 57 सीटों के प्रत्याशियों के नाम की घोषणा की थी, जबकि दूसरे चरण में 55 में से 48 सीटों में से उम्मीदवारों की घोषणा की है।
यूपी में सात चरण में, जबकि मणिपुर में दो चरणों में विधानसभा चुनाव होगा। बाकी तीन राज्य पंजाब, गोवा और उत्तराखंड में एक ही चरण में चुनाव कराया जाएगा। उत्तराखंड, पंजाब और गोवा में मतदान के लिए 14 जनवरी का दिन तय किया है। यूपी में पहले चरण के तहत 10 फरवरी की वोटिंग होगी, दूसरा चरण 14 फरवरी, तीसरा चरण 20 फरवरी और चौथा चरण 23 फरवरी, पांचवा चरण 27 फरवरी, छठा चरण 3 मार्च और सातवां चरण 7 मार्च को संपन्न होगा और 10 मार्च को मतगणना होगी और नतीजे भी आएंगे।